ठीक है न, क्या पूछ रही है बच्ची कि अगर phi phase difference है तो कला अंतर क्या होगा, यह अपन ने बहुत बार किया है लेकिन फिर भी मैं इसको एक बार दराओ देता हूँ, आज का chapter है अपना, बच्ची ने पूछा कि phi और lambda में क्या difference है, relation है, आप याद करिए कि अपने पढ़ा था wave, यह होता है lambda, lambda phase difference के लिए, यानि की lambda path, path hantar, path hantar के लिए, फेज अंतर या कला अंतर है न, सॉरी है, उपनों को पता है कि lambda path hantar के लिए phase hantar खिता होता है, उल्टा चलते है, सब लोग शांत होगा इसका मतलब, जीर नहीं वह अपना पुराना वाला चेत्र, अगर हम इसको पूरा चक्का काट लेते हैं, तो कित्ता path चलता है, और इस्ते में कित्ती तरंग द्यार्थ हो जाती है, एक, इसका मतलब हुआ कि lambda path चलने के लिए, lambda path चलना इस तरंग ने, lambda path चलने के लिए उसको कित्ता एंगिल करना पड़ा पुरा, 2pi, इसलिए एक path चलना के लिए कित्ता होगा, 2pi by, और अगर P path चलना रहतो, तो phase difference होगा, phase अंतर यानि कलना अंतर, 2pi by lambda इंटो P, इसका मतलब हुआ क्या लिख सकते हैं इसको, कि path चलना इंटो 2pi by lambda, path चलना इंटो 2pi by lambda path चलना इंटो 2pi by lambda path चलना इंटो व्यतिकरण के अंदर इसको ध्यान सुन लो इस चीज को लिंक व्यतिकरण और विवर्तन में लिंक क्या है, यह पता नहीं चलेगा तो पूरा विवर्तन बेकार हो जाएगा, हम लोगों ने व्यतिकरण में देखा था, एक स्रोत लिया हमने, उसको दो स्रोतों में विभाजित किया, एक वर्णिय स्रोत होता था, ठीक है, यहां से हमारा wavefront चलते थे और यहां पर दो अलग अलग wavefront होते थे, और इसके कारण पर पर हमको fringes दीखती थी, center में bright fringe दीखती थी, उसके बाद dark fringe दीखती थी, इस परकार dark और दीखती थी और सारे fringes की width जो है, चोड़ाई जो है, कितनी थी, उसके कारण यह fringes बनी, लेकिन यहां पर हम एक चीज भूल गए, यह वैग्यानिक उने उस समय सोचा, कि यह तो यंग ने बहुत अच्छा experiment करके दिखा दिया कि ऐसा होना चाहिए, लेकि उन्होंने देखा जैसा है कि बच्चे ने उस दिन घर पे experiment करके देखा था, कौन बच्चा था हो, यह आप थे, इस बच्चे ने जब घर पे experiment करके देखा, तो इसको नजर आया कि बीच में देख ब्राइट आया, लेकि उसके बाद फिर जो डार्क पूरा अपने अपने कहा था, सब की तीवड़ता एक साथ डार्क आनी चाहिए, लेकि ऐसा नहीं हुआ, हलका आया, हलका डार्क, किसी प्रकार फिर जो चमकीला था वो भी हलका हुआ, यह दिखा था न बच्चे आपको, आपको यह दिखा था, वेज्ञानिकों ने भी देखा ये और वेज्ञानिकों ने काया कि इसके अलावा भी कुछ हो रहा है उन्हें कहा कि हमने इस वाली slit में से जो तरंगे निकली है उनका वैथिकरन तो देख लिया लेकिन जो basic सिध्धान था हमारा कि अगर यहां हमारा कोई भी wavefront चलता वा रहा है और यह wavefront यहां पहुंचा और यह wavefront यहां पहुंचेगा जब तो इस particular slit में यानि इसमें भी इस particular slit में प्रतेक बिंदू से तरंगे पैदा होनी चाहिए की दाने अभी तो हमने क्या किया था इहां से एक स्रोट था इसका हमने हमने यहां मानी और दूरे तरंग हमने यहां से मनी क्योंकि हमने सिरोट की चोड़ाई बहुत कम मानी थी तो पाइंट three mm जैनी यहान यहाद आपको slit के हमने का था कि happen three mm होनी चाहिए बहुत कम थी लेकि इतना कम होने के बावजूत भी जैसे ही यहाँ पर तरंगागर इसके पास आएगा तरंगागर का मतलब है कि यहाँ पर छोट छोट है चल रहे हैं जब यहाँ पर पहुंचा इसका मतलब यहाँ पर भी शुरू हो जाएंगे बनने दूसरा इसके पास है वहाँ पर यह बनने शुरू हो जाएंगे रहे हैं सब्सक्राइप इस पर पर प stylish का है वह भी तरंगें पैदा करेगा और तरंगें पैदा करेगा présentर्iren का एक तरं आगर भी पैदा कि यहां गा हर तरह तरफ से लेकिन क्योंकि यह इस पॉई temat होघ चो शोड़े बना रहा है तो इसलिए कुछ हमारी कि इस दिशा में भी जाएंगी यानी कि रम्रा तरंग आगर नगे हमारे को बड़ा दिखेगा इसको अगर हम और भी सरल भाषा में समझने कोईश करें तो वैतिकरण और विवर्तन में जो अंतर है वो यह है कि यहां पर हम दो स्रोत लेते हैं और इन दो स्रोतों से जो भी तरंगे निकलती हैं उनका जो वैतिकरण हो रहा है उसके कारण जो फ्रिंज बनती है वो सब एकपल चड़ाई की हो पॉइंट दवारा एक छोटा तरंगाग्र बनाया जाएगा जिसके कारण की खुब सरी तरंगें बनेंगी और वह तरंग में छी वे यह दोनों में अंतर है विवाती करण में दो हम अलग-अलग तरंगों के इंट्रफेरेंसिक बाहरें हैं बात करते हैं विवडिकरण विवर्तन में वैतिकरण की ही बात कर रहे हैं परंतु एक जो slit है उस slit में बनने वाले छोटे छोटे जो तरंगाग्र है उनके कारण जो बड़ा तरंगाग्र बन रहा है उस पर भी विचार कर रहे हैं यानि कि यह भी कुछ फ्रिंजेस बनाएंगे अपनी यह जो है छोटी slit यह भी कुछ फ्रिंज बनाएगी और इस फ्रिंज का प्रभाव जो वैतिकरण द्वारा फ्रिंजेस बन नहीं थी उनकी इंटेंसिटी पे तीवृता पे पढ़ेगा और इसके कारण उनकी तीवृता आपको धुंदी दिखेगी आपको धुंदी दिखेगी आपको से अलग-अलग तरंगे चलती हैं उन तरंगों का जो वैतिकरण होता है इंटरफेरेंस होता है उसके कारण बनने वाली जो फ्रिंजेस होती है वो वैतिकरण कहलाती है और यदि एक ही फ्रिंज हो और थोड़ी चौड़ी फ्रिंज हो तो उसके अंदर प्रतेक बिंदू द को फरक कर देंगे इसलिए इतनी शार फ्रिंजे अपने कुछ भी एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे तो यह दोनों परके हैं साथ साथ हो रही है कि विवर्तन व्यतिकरण का ही रूप है जब एक स्रोज से निकलने वाले तरंगाग्र एक दूसरे के साथ इंटरफेस कर रहे ह जाने कि हम उनके उपर एक दूसरे के साथ जोड़ घटाव करके देख रहे हैं तो विवर्तन होता है ठीक है इस बात में किसी बच्चे हो कन्फिजन जबी आगे वड़ूँगा इसको अगर आप समझ जाओगे तब दुबार बता हूँ विवर्तन व्यतिकरण में बेटा क अपने का था कि यह मुनोक्रोमेटिक भी है और कला संबद्ध भी है इसलिए यह दो स्रोथ यहां पर है इसमें एक तरंग यहां बनी और यह एक तरंग बनी यह दोनों कला संबद्ध तरंगे बनी और यह कला संबद्ध बनी तो इसके अंदर हमने लिखा था कि आई क्या हो जो अभी हमने निकाला है फिल यह एंतर और फेजंतर क्या होता है तो पाइबाइ लेमडा इन्ठी प्यूंज ब्हूर्ट तो हमने यह देखा था है यहां पर लेकिन हम ने यह इस चीज का इनलेसिस नहीं किया कि जो यह slit है यहां पर जो slit है इस पे जो तरंग आग्र पहुंचा है चोटा सा उसके पर tyreएक बिंदूपर भी तो चोटे-चोटे आगर हम इसको हम यह ले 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 मैं तोड़े सको बड़ा करके दिखा रहा हूँ अब तो आम अगर किताब नहीं समझाया है किताब में अलग--छीज़ें दोनों रूप में लेकर चलें और इसके कारण बच्चा पेला कन्फिर रसे रहा था है पता नहीं क्या बना रखता है थीक है वो है वहतीकरन ही पर किता है कि Slit की चौड़ाई में वहतीकरन हो रहा है उसको हम क्या है वीवर्तन कहते हैं तो एक्साम में कई बार आ जो व्यतिकरण हो रहा है वह विवर्तन है यानि कि सिंगल अगत स्लिट है तो वह विवर्तन है ध्यान रखना क्यों हर चीज का अब जो मैं यह पढ़ाने जा रहा हूं आपको इसके अंदर बहुत सारा आपको कल्पना भी करनी पड़ेगी अब जो है इसको हम पहले उत्तर हमें पता है उससे हम रहे प्रथम बिंदू पता है उस उत्तर से क्योंकि हमने को पता है कि इसके अंदर क्या हो रहा है। वेथिकरण हो रहा है वेवर्तन है लेकिन हमको पता है कि इसके अंदर वेथिकरण ही हो रहा है वेथिकरण के खारण ही यह वेवर्तन हो रहा है अब आपकी जो किताम में जो चित्र बनाया हुआ है पहले उसको देखते है यहां से एक तरंग आई यहां से एक तरंग आई और उन्होंने माना है कि अनंत्पर है तो उन्हें कहा कि जो केंद्र बिंदू से तरंग चल रही तो यह सीधी चलेगी अपने पता ही है धुरुव से अगर कोई हो के जाती है तो वह रहती है और इसको मान लोगे धुरुव का रूप है तो यह अपनी सीधी चली गई इसी प्रकार कि यह क्या है यह बेसिकली तरंग आगर के लंब वट लाइने क्या है यह है ही हां बहुत जज्यदा है ऊपनें कोई बात नहीं है हमारे को यह देखना यहाँ पर कि तरंग तो आगर यह है तरंग आगर यह था और तरंग आगर के जो लंबद होती हैं वो परकार और काषख किरन Ricardo की हमान छुक्ती है तो होता है तो होता है सेकेंडरी है ना जो की पहले के पास बन रहा हो वह जालाता है लेकि यह बंछी यह कि यूब सिंपल है कि यहाے कई है आख चल रहे रहा है अगर और ओर इस तरंगग यहाँ पहुंचने पर motiv क्या होता अपेक्षा हुआ होनी पशा सीधिसे सीधी जाए लेकिन ऐसा नहीं होता है क्यों नहीं होता अभी आँको बताया है कि कि इस इसे में यहाँ पर भी जहाला भी एक तरंग बन रही है इस कोने के लिए एक तरंग बन रही है। сक यह हुआ है, थोड़ी सी खिरने दिखती है, जो रहा गारके, पर पैंडीकुलर है, वो हमें दिखती है मुड़ी हुई। मतलब इसको भीवरतन का मतलब जो पाथ था उससे भटक गए। यानِ पास से थोड़ा सा मुड़ गई हो यानि कि मान लीजिए ये थीटा कोंड से मुड़ ही तो ये वाली जो यहां से निकलेगी किराण वो भी यही होगी और जो यहां से चलेगी वो भी यह होगी अब बच्चा जब इसको देखता है चित्र को तो कलपना भी नहींकर सकता है यह कि असको और इस से कैसे बनेंगा बच्चा कैसे यह जरूरी है यह है बताया कोई बच्चा कि कैसे बन सकती है कर्ण के लिए क्या जरूरी है तरंगें कही ना कहीं मिलें जब ही होते नई अधिक रहन कैसे होता है दो तरंगों का जब कि वह एक दूसरे के साथ मिल रहें वो ही अपने आध रिशना च्छोड़ी सी बात कभ हो रहा है यह अपन को एक तरंग थी दूसरी तरंग इसके साथ तो अपनी जो इसका मत्दभा दो तरंगों का कहीं न कहीं इंटरफेरस होना है यानि कि एक दूसरे किताब मिलना है चाहे तो विनाशी हो उनका वैतिकरन चाहे वो संपोशी हो इन दोनों के लिए ऐसा इस्तिती के अंदर जो कि आपके किताब में दे रखा है उसमें उनने न क Sup ab啊 का सिरा साफ ट्र 210 City ये हैं और एक है सब्य 노 Never編 आड टूं कि ये लाइन और एक हमारी ये कहीं भी चला जा रहा है समें यहीं वालत आई कोई कि कहीं भी चला जा रहा है तो यानि कि यह वाली जो सीधी रेखा यहां पे पहुचेगी और यह जो मुढ़कर पहुचेगी इन दोनों के पत्व में अंतर हुआ यह नहीं यह लंबा पत है और यह छोटा पत है इसका मतलब यहां से अगर हमारी जो तरंग चल रही थी वो जित्ती तरंग दयर्दे पूरी करेगी उससे ज्यादा तरंग दयर्दे यहां पे लगेंगी ज्यादा तरंग दयर्दे यह समझ-भाया गया हैं, नेचलरली क्योंकि अगर छोते डि स्टैंस में उतनी तरंग दैड़कें खामानलो तीन तरंग दैड़कें तो इसमें बड़े में ज्यादे लगेंगे, छार लग सकती है, 7لة 4,下 морण 4 जो लंवत यानंकी इसके पैरलल यानि ऑभी तरंगाग्र हो गया इसके लिए इनके तरंगागर घागा किया होता है प्रकाश की किर्णय किसके नबत होती है तरंगाग्र के प्रपरेंडिकोलर होती है तो अगर यह दूरी निकाल ली और यह वाली जो दूरी है यह इस point और इस point की बीच में difference है कहां का इसके यानि कि हम यह कहां का इसको P कहें और इसको Q कहें तो P वे Q में पत अंतर QS होगा इससे किसी को कोई question ठीक है नहीं बात क्योंकि यह लंबवत है यह लंबवत अगर हम किसी से perpendicular डाड़े तो correct length आ जाती है उसकी तो हमने इस पर lump डाला इस फाई लंबाई में यानि यहां से यहां तक की लंबाई में और इस लंबाई में कितना अंतर है वो यह है जितनी लेमडा होगा जितना भी लेमडा होगा हम निकलेगा हमें पता नहीं कितना है यह किताब में अपने एक lens लेते हैं उत्तर lens ठीक है एक उत्तर lens लेते हैं और उत्तर lens को हम इन बीम के सामने रखे देखें जो होगा तरंग आगर चल रहा है जो तरंग चल रही है अगर मानली यह हमने एक उत्तर लेंस लगाया अब जैसे हमने एक उत्तर लेंस लगाया उत्तर लेंस की क्या होती है खासियत अगर जो पैरलल रेज आ रही है वो कहा मिलेंगी फोकस पर तो यह तो पहले ले आ दे थी इसका मतलब यह कहीं न कहीं मिल जाएंगी अब इसका मतलब हम एक परदा लगा सकते हैं अगे एक परदा अब हम लगा के देख सकते हैं अगर हम एक उत्तर लेंस को यूज करें हैं हाँ पर इसमें किसी तरीके से यह तो मुधारा बता रहा हूं अभी करेंगे exactly use कैसे करेंगे बताऊंगा कि अगर हम इसको उत्तले हैं इसको उसको यूज कर लेते हैं तो हमको ऐसा लगेगा कि यह किरने कहीं पर मिल रही है और उसका एक प्रतिविम बनेगा यानि कि हमको फ्रिंजेस को हम observe कर सकेंगे यह इस किताब में जो अपने अपने यह सबसे बड़ा फरत है उसके अंदर कीवालिे करने के लिए कहा गया है कि ऐसा हो तो ऐसा और अब ऑना इसको एक्शन में करके देखेंगे एक्ट्वम में इसा होगा यह नहीं होगा ठीक है यह समझ में आ गया कि पतंतर यह होता है और अगर हम इसको अगर वैसे भी थोड़ा देख लें एक छोड़ से यहाँ इस चीज़ को देखी लेते हैं अगर यह अगर हम कहें कि यह थीटा है तो यह एंगल कित्ता होगा 90 मानिस थीटा यह कित्ता होगा थीटा यह समझ में किसी बच्चे के अंदर कन्फूजन हो तो यह थीटा था यह 90 मानिस थीटा और यह भी 90 है पूरा तो 90 मानिस 90 मानिस थीटा ठीक है और यह कोड़ हम को पता ही है क्योंग यह इसके समाना अंतर यह भी थीटा है अगर हम तिर्भुज पी क्यू एस देखें पी क्यू एस इसमें बेटा साइन थीटा क्या होगा साइन थीटा क्या होगा लम तो यह है क्यू एस और लम अपन कर्ण क्या है पी क्यू क्यू एस अपन पी क्यू और पी क्यू मान लिए इसके फिरिंज विर्थ है स्माल दी तो क्या हो गया क्यू एस क्या हो गया क्यू एस अपन दी इस इकॉल साइन थीटा और थीटा क्योंगी छोटा है इसको मान सकते है थीटा इसलिए थीटा इस इकॉल तो और यह क्यू एस क्या है हमारा पाथ अंतर पाथ अंतर मान लो इसको पी कहेंगे हम पाथ पाथ difference ठीक है तो P तो क्या हो गया थीटा इस इकॉल तो small P अपन ठीक है कोई दिखकर तो यह एक बेसिक चीज़ है जो आपकी किताब में दी हुई है तो आपने को यहां पर याद रखने के लिए इसको लिख लेते हैं आपर और इसको कहते हैं विवर्तन कोंड थीटा हो कहते हैं विवर्तन कोंड विवर्तन कोंड ठीक है यहां तक किसी बच्चेव कोई विवर्तन पर कॉस्चन नहीं आया हैं एक भी साल किसी बी एकजाम का इसा नहीं है किसी बेग्जाम का कोई भी साल यह कुश्चन तो निश्चित रूप से आता है यह विवर्तन के ऊपर आप इसको यहां पर ऐसी छोड़ देते हैं इधर आ जाते हैं कि यहां ने लिया है पर और लिखा लेते हैं इसे की सर अलता हो जाए लगा बहुत छोटा है आपम देखें लिएह बहुत छोटा है लेकिन इसको हम बड़े रूप में देख रहे हैं जिससे कि समझने के लिए की वल समझर निलिए प् apenas बड़ा नहीं है यह क gat दूसरी करण यहां पर आई एक यहां पर आई अब हमने एक लेंस रखाएं आपर पर यहां एक उत्तर लेंस रखा आप देखिए कितना सरलता साब को समझ आएगी बात यह अपने एक उत्तर लेंस रखा और इसके बाद में एक परदा लगा दिया यह किरन यहां के कहां से जा रही है धुरूब से यह तो सीधी आएगी यह किरन अब का पन लेक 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 हैं से कि शरलतार है P, Q, इसको O माल लेते हैं, इसको P माल लेते हैं, center को. ठीक है, एकदम अपने सिंपल जो अभी तक पढ़ा हुआ है, इसमें कोई परवर्थान अपने नहीं किया, अब हम को यह देखना है, कि यदी एक तरंगाग्र, कि यवाद सीधा चलता जला जा रहा है। यहाँ कैसे हो जाएगा मुड़कर, याद है आपको? ठीक है, कोई confusion नहीं है, अब आपके काम करिए, कि इस पूरी दोरी को हमने यहाँ से लिखा पहले 0 समझने के लिए, केवल समझने के लिए, वैसे 0 होगी तक कुछ नहीं होता हम आपे, और यह मानली यह 12 पॉइंट, इसका मतलब यह 6 और इसके बीच में हम 5 बिंदू बना है, एक, दो, तीन, चार और पांच, यह काफी मना ले ना बेटा, एक, दो, प्रावर दूरी पे 5 बिंदू हो गए, यानि कि यह तो हो गया पहला, यह पैन अजीब से क्यों चल रहे है, लाइट ही में फिसल रहा है, ठीक है बेटा, अब अपन अपने जो बेसिक परिकल्पना है, उसको उस पर आ रहे है, हम क्या कर रहे हैं, हमने क्या कहा था है, विवर्तन कब होता है, जब की प्रतेक बिंदू से, प्रतेक बिंदू से एक, छोटी तरंग बनके निकले, और व अपने को यह देखना है, बच्चों, बहुत सबसे इंपॉर्टन बात है, कि अगर हम कहें कि जीरो और छे, या जीरो और एलेवन, जब यहां पर इस तरह से मिल रहा है आके, तो क्या इन किर्णों में पथ अंतर कोई बच्चा बता सकता है, यानि कि जीरो से निकलने वाली और इसको मैं माणलो हम कहे देते हैं S, जीरो और क्यू, और पहले जीरो और क्यू के बारे मैं बताओ, जीरो और क्यू के बाद में, ओ तक पहुँचने में, अगर 125 और क्यू क्या तो क्या ओ तक पहुंचने में किती दूरी लगेगी अलग लगेगी या बराबर कोई बच्चा बता सकता है आपको देखने दिख रहा होगा बलकि मैंने थोड़ा सा प्रेटा बना दिया इसका मदद यह कि बराबर है ठीक है दोनों बराबर दिख रही है इसका मदद पतंतर किता हुआ यहां पर पतंतर जीरो होगा तो बेटा आपने जब पूछा था उससी के आगे चलते हैं अपन तो कल अंतर क्या होगा क्या होता है टू पाई बाई लेम्डा इंटू पी क्या है यह जीरो होगा तो आपके यहाद है इंटेंसिति का फामड़ा मां सामने लिखावा ही है तो इस एकल टू आइवन प्लस आइटू to 2, I1, cos 0, ठीक है, 5 0 है, कलांतर 0 हो गया, यह कलांतर ही होता है 5 वाला, गोई वाले चत्र में याद करो, कांग यह, यह वाला चत्र में 5 होता है, यह पूरे समय आप पूरे फिजेक्स 12 की इसी पर डिपेंड करती है, गोल्ड बार डियाग्राम पर, तो यह क्या हो जाएगा, I1 प्लस I2, मैं हर बाइभा अरगला क्यों लिखता हूँ, I2, I1 को पता है आपको, नहीं तो अंडर रूट भी एक साले भी दिश्चता हूँ, दोनों को, लेकि इससे लिखता हूं, अब आप बता सकों कि यह क्या बन गया, क्या दिख रहा है बंतर बेख इसका क्या हुआ यह संपोशी इसका मतला हुआरे ओ बिंदु पर संपोशी वहती करनों का यानि कि इसके द्वारा भी जो अलग अलग वेव बन रही है जगे जगे उनके कार भी यहां पर ब्राइट ही फिरिंज बनेगी यानि कि चमकीली फिरिंज ही बन रही है यहां पर भी अगर इस तरह से के पथंतर हुआ तो यहां पर चमकीली कोई दूसरा पहन दे दो प्लीज चमकीली फिरिंज बनेगी यह बास समझ में आई यह नहीं आई कित एकदम सिंपल तरीके से यह अपने निकाल लिया कि यह चमकीली फिरिंज यहां पर बनेगी अब आप मुझे यह बताओ बच्चे कि अगर हम इस वाले बिंदू को और इसके कोर्रस्पोंडिंग समान रहेगा यानि कि इन दोने बीच जो इन दोने बीच में है इन दोने बीच में कित्ती है लेमडा बाइ टू यह lambda by 2 है तो जो पहला point लेंगे और इसका पहला point लेंगे यानि कि एक और 7 के बीच में यह lambda by 2 होगी 2 और 8 के बीच में इसी पकार 3 और 9 के बीच में तो corresponding point की बीच में lambda by 2 इनका पथंतर है यह बच्चों समझ में आई बात कि इसको एक और 12 लेके कितना असानी से इसको कर सकते हैं एक से बारा लिखेंगे अभी आभी देखेंगे और भी अच्छा लगेगा आपको कि हमको यह पैसा लगा एक मिनिट के अंदर कि किसी बच्चे को इस बारे में कोई confusion दो बता दें फिर आपन next stage चलते हैं इसकी ठीक है अब अपने कहा कि इसके और इसके बीच में जब यह यहां पर पहुंचे इसका मतलब पथांतर जीरो है तो कलांतर किता होगा जीरो होगा तो इन दोनों बीच में कोई से दो corresponding point ले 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 तो उसकी बीच में क्या होगा और इन दोनों बीच में लेंगे तो लेंडा होगा समझा रहे ना क्योंकि अगर हम छटे और इस point की बीच में लेंगे तो क्या होगा छटे और बारा की बीच में लेंगे तो क्या आएगा बताओ बिटा इसका मतलब यह होगा कि कोई से भी corresponding दो पाइंट ले लो corresponding मतलब 1 0 6 1 7 2 8 3 9 4 10 5 11 और 6 12 सम्मे लेंडा पाई 2 लेंडा पाई 2 का difference होगा ठीक है इसलिए पहली fringe जो हमारी यह चमकीली fringe बनेगी ठीक है आगे चाल सकते है किस जागे बेटा बहुत अची बात है अगर उत्तर दर्पन अखोगे तो क्या होगा अब बताओ क्या होगा इसका मतलब यह हुआ कि अब ना तो विवर्तन होगा ना और क्या होता है ना वेतिकरन होगा क्यों क्योंकि जो वेव जो आ रही है जो वेव यहां पर आ रही है वो केवल दर्पन उत्तर दर्पन है उत्तर दर्पन से वाविस हो क्या होगा इनका आपको इस दिखाया था यहां पर रुको रुको बेटा एक बनी आवास ही नहीं समय आप तो वेव की बात कर रहे ना अपन अपने देखा था तो जो वेव यहां से पहले पहुंची इस जगे यह वाबिस चलेगी यह वाबिस चलेगी इसको यहां पहुंचने में देर लगेगी काफी जाए जबकि आगे निकल चुकी होगी तो कैसे वेव फ्रंट बनेगा लेंस की तरह दर्पन की तरह इस तरह यह बनना शुरू हो जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि हमारे पास फ्रिंज की तो बनने की कोई चांस नहीं रहा क्योंकि दर्पन लगा दिया हमने तो बने गए अब अधिक्तम यह हो सकता है कि यह जो चल रहा है वेव फ्रंट यह एक प्रतिविम बना दे यह प्रतिविम बना दे इसके लावा कुछ नहीं हो सकता अब इसका हमारे बाता है अगर मान लीजिए फोकल दूरी यहां पर है कहीं तो क्या होगा जो पहल लल आई एक यहाँ से क्या होगा यहाँ पे एक जगह आप अब यह किस का बन रहा है किस चीज की चीज़ का प्रतिविय्य मन रहा है यानि यह मान रहे हैं हम यहाँ पर अब इस जगए खाली जगए नहीं है यहाँ पर आम मान रहे हैं दो तरंगों का आपस में एक के ऊपर क्या किरिया हो रही है उसको हम जांच रहे हैं दो तरंग या तो एक दूसरे से मिल रही है या अगर विनाशी होता है तो यह दूसरे में लग होती है कि रिजल्टैंट यह जाता है आई बास समझ में तो अभी अपने को ये समझ में आ गया कि केंदरी पे किस प्रकार से चमकीली फ्रेंच पहरी पहरी बनती है अब हम देखते हैं कि दूसरे करे की स्थिति में वैसे तुमारे मन में कैसे आया कि दरपण की बाद क्योंकि दरपण अपने को देख लेना चाहिए कि दरपण में वैतिकरण होगा या नहीं वैतिकरण कब होता है जबकि दो कोई सी भी दो तरंगों में पात अंतर होता है पथंतर होगा तभी वैतिकरण हो सकता है ठीक है ना और वैतिकरण अगर हम एक ही स्लिट से मानते हैं तो जो अनेकों अनेक वाँ से छोड़ी छोड़ी तरंगे निकल रही हैं उनके कारण जो होगा विवर्तन क्यलाएगा ठीक है अब तो आगी चल सकते हैं क cabe haam Shop Explore अब हम यह देखते हैं कि अगर यहां तो खिरण मुड़ी निवर्ती ती क्यों बिल्कोल समारानटर चलती भी आ रही थी अब हम सेकन र्ス कैसे उसका क्या परभाव होगा यह बच्चा बतासता है कोई भी पता है अगर इस से पहले एक छोड़ी चीज और समझ लो आप अगर कभी भी कभी कोई सा क्वेश्चन आये एक्जाम के अंदर उसको इमीजेटली पिक अप करने के लिए कि क्या इसके अंदर हमको करना इसमें इसके विवर्तन के क्वेश्चन में हमको सबसे पहले यह देखना चाहिए कि क्या इसका संपोशी वैतिकरन हो रहा है या विनाशी वैतिकरन हो रहा है यह सबसे पहले यह जांचना चाहिए किसी क्वेश्चन में अगर हमने यह सही रूप से जांच लिया कि विनाशी हो रह मेरे को लेकिन नहीं दोबा बना लोगों फायदा रहेगा वह से तो जगे बनाओ इसको दुबार नहीं अब दूसरा आपके दूसरा है सेम वो नहीं है यह यह वो नहीं है बिटा बारा बनाने बारा ही है ठीक है अब हमने सबसे पहले तो इस परकार की पहले बनाया था उससे बना लीजे यह समाना तक दरने सबसे एजी होता है इनको बनाना इसलिए सबसे पहले इनको बना लीजे ठीक है अब हमने देखा कि वैति करण हो रहा है अब हमने बना लीजे। यह थीटा तो यह भी थीटा है हमने क्या कहा था कि एक लैंस लगाएंगे उस लैंस के दुआरा क्या होगा इसको में देखना है अगर हमने इसके एक परपेंडिकुलर लैंस लगाया और ताथ पहले हमने एक अब यहां पर लमब वत लेका खैंची यह इस रेखा के लंबत है इस लंबत के हमने पैलल एक लेंस लगाया यह जो है उसी कोण से मुड़ावाया जिस कोण से यहां पर यह बेटा बताओ इसको इदिकत अपने इसको यूज इसलिए कर रहे है जिससे कि अब आगे जाकर कहीं पर परदे पर अपना फ्रिंज बना सके इसका मतलब मानलीज हमने परदा यहां लिया अब कोई बच्चा पताशता है कि कौन सी किरन कहां से बनेगी यह तो इसका मतलब यह हुआ यह तो इसके उसके में से जा रही है दुरूब में से अब चूंकि यह तरंगाग इसके पैलल हो गया है तो क्या होगा अब अपने के वाल इन उन रेखाओं को देखा है जो कि मुडी हुई है ठीक है बटा यह रेखाओं को देखाओं को देखाओं को देखाओं को देखाओं इस रेखा के संभानान तर है यह वाला एंगल कितना हुआ थीटा और अपने क्या के लिखा थे इनको पहले पी बिलकोर सिंपल फॉर्म में बना दिया इसका जब तक आपको यह केरने मिलती भी नहीं दिखेंगी कभी आपको समझ में आएगा कि एक्चुल में क्या हो रहा है और अपने किताब में क्या कोईश किया कि समाना तरक किर्णों को दिखा दिया और आप बाद में ने कह दिया कि आगे जाकर यह मिलेंगी ठीक है अब हमने को देखना है कि अगर अगर अब यहां पर मानना और नहीं आए तो मुझे बार बाप पूछ लेना माना की पथ अंतर माना की पथ अंतर अब क्या मानूँ पथ अंतर बताओ क्या माना जासता है इससे की कोई समझने मजाता है कि या या तो संपोशी या विनाशी तो उसके लिए विए कि एक तो होता है क्या फामुला होता था टू ईन प्लस वन लेंबडा ये भाई टू विनाशी में और संपोशी में क्या होता था एन लेंबडा ठीक है तो इसका मतब्द ये अपने को देखना है कि इन दो नमेज शायद कोईचीज यूञरा होता है क्यों हो तो वैथिकरंड कराओ को दूसर चीज नहीं कर रहे है अपन व्यतिकरण को ही इस में देख रहे हैं कि प्रतेक बिंदू जो यहां पर है जीरो से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा ठीक है बेटा हम यह मान के चल रहे हैं अब कि यह पथंतर अगर यह लैमडा है और इसको हमने दो भागों में बाटा इसको पहला भाग उसको कहा देते हैं ओन और दूसरा भाग कहा देते हैं टू हमने अभी देखा था पहले चित्रमें कि कोई से दो बिंदों के बीच में पथांतर लेमडा बाई टू है ठीक है कोई से ठीक है और पथांतर अगर लेमडा बाई टू है इसलिए करांतर किता होगा टू पाई बाई लेमडा इसलिए हम आई को देखें तो क्या आएगा कोई स्पाई क्या होता है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा सिंपल बहुत है यानि कि अगर पथांतर यह वाला लेमडा है माना कि पथांतर पी वे क्यू के मद्ध लेमडा है तो क्या हो रहा है विनाशी होगा क्योंकि पर्थम भाग वे दृतिय भाग की तरंगे दिनाशी अब यतिकरन करेंगी इसका मतलब क्या हुआ कि यदी ओ बिंदू यदी ओ बिंदू वे बिंदू है यह लिख लो इसलिए यदी ओ वे बिंदू है जिसके लिए पी वे क्यू में विनाशी वे तीकरन हो रहा है तो ओपर डार्क फ्रिंज बनेगी बात समझे आगे वे से हम यह कह रहे हैं कि अगर वो वे बिंदू है जिसके लिए कि यहाँ पर पाथ अंतर अगर लेम्डा है यह वो बिंदू है जिसके लिए कि अगर पाथ डिफ्रेंस यहाँ पर लेम्डा है तो ओपर डार्क फ्रिंज बनेगी यहां से ओपर क्या होगा उल्टा निकाल रहे हैं हम यहां पर अगर पथांतर लेंड़ा है तो ओपर डार्क फ्रिंज बनेगी क्योंकि वहां पर विनाशी वेतिकरण होगा और यह कहलाती है प्रथम डार्क फ्रिंज यानि कि प्रथम डार्क फ्रिंज बन गई हमारी जबकि पाथ डिफ्रेंस है लेंड़ा इसका मतलब यह हुआ हम यह कह सकते हैं कि डी साइन थीटा इस इकल टू लेंड़ा जैसे पहले निकाल रहा था पर लेंड़ा नहीं थाए यह लेंड़ा यह थीटा इस इकल टू लेंड़ा या थीटा इस और थीटा तीसरा क्या होगा? इसे थीटा एन क्या होगा? यहाँ पर आपने देखा एक फरक जब दो तरंगों का अलग-अलग फ्रिंजेस से व्यतिकरण हो रहा था तो वहाँ पर संपोशी आया था एन लेमड़ा यहाँ पर आया है यहाँ पर विनाशी आया है, यहाँ पर विनाशी आया है यानि कि थीटा tha क्या मतल़ हुआ? कि इस एंगल यही है तो यहाँ पर ऑपर टार्वर फ्रिंज आएगी यहानि कि इस थीटा की वेल्यू अगर हमारी लेमड़ाख एध है प्रसम डाक zh जाएगी यदि इस theta की value 2 lambda by d है, तो दूसरी dark फिरिश जाएगी, हो सकता है हीहाँ पर बने, theta 3, अगर theta three 3 Drug के बड़ाबर है ,3 lambda by d, 3 lambda by d ह तो हो सकता है यहाँ पर तो यह सब dark fringes बनती चलिये जाएगी, जबकि हीहाँ पर dark fringe बनी थी तो फर्ख हो गया ना इसलिए वह हलकी हो जाती है अब इसका और भी इस पर आएगा क्योंकि जहां पर पहले जगे हमारा पहले बन रहा था ब्राइट फ्रिंज तो ब्राइट फ्रिंज और दॉनों मिल गए तो धुन्दा धुन्दा हल्का सा फ्रिंज दिखेगा ये बचे आपके प्रश्र का उत्तर है जो आपने मुझस से बूचा तहीं लिगे अभी पेन और एक स्टेप और आगे भी जाना चाहते हैं दस मेर डुख सकते हो ना विली नहीं दस मेर जरूरी क्योंकि इसको फिर यह कल सारा कंसेप्ट दुबारा बताने में थोड़ा सा महनत लगेगी तो अपन नहीं यहाँ पर लिख लिया इससे हमें यह भी पाई चल रहा है कि जो फ्रिंज की स्थिती है जो फ्रिंज जो बन रही है वो डी के व्यूत करमानू पाती है इनवर्सली परपोर्शनल यह देखों यह कितना नुक्सान होता है पढ़ा में हिंदी में 11 तक उसके पास फिर क्योंग इंग्लिश में पढ़ते गए यह छोड़ी चीज़े भी आदमी भूलने लग जाते है यह अपने वहाँ पर लिख लिया आप हम एक देखना चाहते हैं कि दूसरा चमकदार कहां बनेगी पहली चमकदार फिर्ज तो बन गई अब दूसरी चमकदार फिर्ज बड़ी वाली के बात बननी चाहिए अब उसका देखते हैं कि उसके लिए क्या पतानतर होना चाहिए हिंट है इसके अंदर इससे बताओ क्या होना चाहिए क्योंकि जहां संपोशीति वहाँ डार काई तो इसका मतलब अप्रोक्सिमेटली 2N प्लस 1 लेमडा बाई 2 के असपास होना चाहिए है ना तो अगर हम मान लो n is equal to 1 मान ले तो क्या होगा 3 लेमडा बाई 2 मतलब उसका व और इसको हमने तीन भागों में बाट दिया अब 2 की जगे हमने इसको तीन भागों कैसे बाट सकते बारा हैं अपन ने इसलिए बारा लिये थे चार चार के अन्ने बाट दिये अब अगर हम इसको तीन भागों बाट दिया अब अगर हम इसको तीन भागों बाटते हैं अगर यह 3 लेमडा बाई 2 है कौन बच्चा मुझे बताएगा कि यह क्या होगा A M N M N क्या होगा यह बताएगे अगर यह 3 लेमडा बाई 2 है तो और 3 भागों में बाटा परने तो यह होना चाहिए इस भाग में लेता है बताओ M N क्या होगा और M N क्या होगा कौन बच्चा बताएगा सब बता सकते हो आप आपको हिंट देता हूँ यह क्या है 90 जिए अंगे यह भी 90 जिए अंगे यह और यह थीटा है तो यह भी क्या होगा सारे सार जगे यह वाला भी थीटा है अब बताओ कैसे निकाला इसने कोशिश करिए कि उसको उसके साथ जोड़ के निकाल लूँ अब आप इसको सिंपल मैट्स लगाओ ना इसके अंदर अरे अगर यह इतना सा निकालो ना दो सम्रूप टिरबूझ अगर एक सम यह है यह मालो क्या होता है A, B, C, D, E, F, G, H. आप यह क्या होता सम्रूप टिरबूझ आहिए वाले ये 90D एंगल यह 90D एंगल यह समान थीटा, ठीक है तो दिवाला कॉण भी समान होगा सब के लिए इसका मत्दाब यह सम्रूप तिर्भूज हो गए तो D E D E इस वारे तिर्भूज में बड़े वाले में D E अपॉन A D C, ratio proportion is equal to C F upon A C, अपनको A C 2 3 E 2 by 3rd, अपनको D पता है, 3 by 3 lambda by 2, 3 lambda by 2 divided by A D, A D क्या है, A D is small d है, C F, आपने मों निकालना है, A C, A C क्या है, अगर यह, यह 3 भागों बटावाए न, तो क्या है, C F क्या आगे इसलिए, C F is equal to, कर पा रहे हैं नहीं, लेम्डा और यह, लेम्डा by 2 यह 3 लेम्डा by 2, मुझा आशी आख बंद करते, अपना आपा जाने चींगे, नहीं समझ भाए नहीं पूछ ले ना बता दूंगा इसको दुए नहीं, नहीं नहीं, दुए दौरा, अपन कोई चिंता नहीं, कोई चंता नहीं, यह सब चीज आनी चाहिए कोई बात नहीं इसको अभी कर लेंगे एक मिनिट लगेगा एक्स्टा चलो अब यह द्वारा देखते हैं अब इस तिर्भुज को देखो बेटा तिर्भुज पी, क्यू, टी, पी, क्यू, टी, वे, पी, क्यू, टी, वे, एम, एन, पी, एम, एन, यह कौने सब रूप तिर्भुज है अते हैं बुजाओं का अनुपाथ समान होगा ठीक है अब इसमें देखो अपने कौन-कौन सी पुजाओं का अनुपाथ देखना है अपने को एक तो देखना है QT इसलिए QT इस बड़े वारे तिर्भुज का QT अपन QP is equal to MN upon M P, MN upon M P, यह बच्चों समझा आया है निया है, यह दो समझा आगया है, ratio proportion, नहीं नहीं आया है तो बता दे बेटा भीबी, नहीं आगया, आगया, शूर, चलो, अब बताओ QT क्या है, 3 lambda by 2, और QP क्या है, दिया वारे D, MN क्या है बेटा, MN ग्याद करना है, और M P क्या है, ठीक है, कोई दिकर, इसको में लिख सकते है, 3 lambda upon 2D, और इसको क्या लिख सकते है, MN 3 by 2D, लिख सकते हैं, लिख सकते है, 2D से 2D कट गया, MN क्या आ गया, लेम्डा, वैसे मुझ आवाई निकाल लेना चाहिए था अपने को, क्योंकि अपने को दिख रहा था है, यहां पर कि इस लेखा को 3 भावग में बाटा है, और यहां 1 lambda by 2, lambda by 2, lambda by 2, 3 बाट जुड़ा है, अपने को यह दिमाग भी लगाना चाहिए, कि common knowledge से कैसे निकाल सकते हैं, तो लेम्डा by 2, lambda by 2, lambda by 2, 3 इससे किये थे, तो अपने को करना पड़ा, यह एक्जाम में करने ही जरुत नहीं होती, एक्जाम में देखते हैं लगा लेना चाहिए, अपने को, यह तीन भावग माटा है, lambda by 2, lambda by 2, प्लस लेम्डा by 2, इससे अपने पता होना चाहिए, यह यह प्लस लेम्डा by 2, यह तो बनती के चली जाएगी, अब उसने मुचसे कहा, कि अगर इसके चली बीच में हमने एक काच की पट्टी लगा दी, जिसका की म्यू कुछ दे रखा है जिसका म्यू कुछ दे रखा है तो फिरिंज की विर्थ पे क्या फर्रक पड़ेगा पहले अपने इसको कर लेते हैं तो आपको घर का होमवर्क है तो अब यहां पी और क्यू के बीच पे खिता हो गया पाथ अंतर ठीक है और अब बच्चों बताओ यह important बात पी और एम के बीच में कितना है पी और एम के बीच में पथंतर कितना है पी वे एम एन के मद्ध है कितना है पाथ अंतर बताओ यहां तो था अपने लेमडा बाई टू निकाला यहां लेमडा बाई टू था यहां लेमडा बाई लेमडा था तो कितना है लेमडा बाई टू ठीक है यह है न बीटा यह लेमडा हैने बीच में इसमें बीच में कित्ता हुगा इसके कोई से दो difference किता होगा, जल्दी बताओ, बताओ कलांतर किता होगा, ठीक है इस बच्चे को दिक्कत हो नहीं पाई होगा, और पाई होने का मतलब क्या होता है, विनाशी, विनाशी, अब यहाँ विनाशी अगर हो गया, इसका मतलब यह होगा कि यहाँ के पॉइंट से, इस पॉइंट से जो भी प्रकाश आ रहा था, और इस पॉइंट से जो भी प्रकाश आ रहा था, उन्होंने एक दूसरे को समाप्त कर दिया, अभी देखो अब क्या हुआ, कि इस वाले हिस्से में से, और इस वाले हिस्से की बीच में, चूंकि कलांतर पाई है, इसलिए विनाशी होगा वैतिकर्ण और विनाशी का मतलब यह हुआ कि यहां से आने वाला प्रकाश और यहां से आने वाले इस जगे इसकी जगे डार्क बनाएगा यहां पर केवल ठीक है लेकिन यह कैसे हो सकता है फिर इसका क्या हुआ नीचे वाला हिस्से का अब यह नहीं यानि कि जो तीव्रिता होनी चाहिए फ्रिंज की अपके वाले फ्रिंज की तीव्रिता जाद होनी चाहिए थी लेकि ऐसा नहीं हुआ क्योंकि दो हिस्तों ने तो आपस पर इसकी तीव्रिता कम कर दिया जीरो कर दिया अब केवल तीव्रिता कहां से रहा गई कि जो तीवृता थी बराबर थी यहां आप देखें यहां आपन जैसे ही अपने पतंत थ्री लेम्डा बाई टू लिया तो यह दोनों दूसरे क्रॉस कर गए अब प्रकाश किसमें से आ रहा है केवल MQ में से इसका मतलब केवल वन थर्ड हिस्से में से प्रकाश आ रहा है इस प्रतेक बिंदू के बीच में लेम्डा बाई टू पाथंतर है लेम्डा बाई टू पाथंतर का मतलब हो गया कलांतर हमारा पाई है इसका मतलब विनाशी व्यतिकरण होगा इसका मतलब प्रतेक बिंदू से निकलने वाली जो यहां लाइट है वह इस वाई लाइट को मिला को जिसके कारण की fringe की तीवृता दिख रही है उसको contribute कर रहा है और चुंकि केवल एक बाई तीन हिस्सा कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब एक तीहाई रोशनी है केवल जो हमारा पहला जो fringe बना था उससे जो अब यह fringe बना का है एक तीहाई तीवृता का fringe है कि किसी बच्चे को इसके बारे में कोई मन में doubt हो तो बता दे इसका मतलब क्या हुआ अब बहुत जल्दी कर सकते हैं अब यहाँ पे देखो अगर P उसमें लिखो सीरे सीरे जल्दी से P sin theta क्या होगा sin theta क्या होगा sin theta क्या होगा जल्दी बताओ sin theta lump lump यह है अपन कर्ण यानि कि 3 lambda by 2 lump और कर्ण क्या है d is equal to 3 lambda upon 2 d यानि कि theta is equal to 3 lambda by 2 d इसको क्या लिख सकते है इसको लिख सकते है 2 n plus 1 यानि कि theta n क्या लिख सकते है 2 n plus 1 2 n plus 1 lambda by तो यह विनाशी यह विनाशी form में आ गया जो कि उसके अंदर दिख रहा है आपको जब कि यहाँ पर प्रकाश जे रहा है यहाँ पर हलका प्रकाश जे रहा है यहाँ यहाँ पर यह यह bright fringe है लेकिन यह hulky bright है जो पहली bright थी उससे hulky है और इसका बहुत simple है formula इसके बहुत simple है इसको कि और theory समझना इसके अंदर important है कि क्यों इसका one-third हिस्सा ही contribute कर रहा है इसकी रोशनी के लिए यह इसका सबसे बड़ा महत्मून बिंदु था और अगर आप इसका distribution देखे ती वृता का distribution देख लो जराब अपनने देखा कि पहली वाली जो ती वृता है वो तो जादे है इसका मतलब हुआ पहली तो बहुत ब्राइट फ्रिंज थी दूसरी ब्राइट फिरिंज की तीवृथा इससे बहुत कम हुई one-third रह गई ठीक है इसकी इससे ब्राइट रह जाएगी इसकी इससे ब्राइट रह जाएगी और एक समय ऐसा आएगा जब कि आपको फिरिंज त इतनी कम हो चुकेगी कि हमें वो फ्रिंज दिखेगी नहीं समझें इसको हम क्या कह सकते हैं यहां पर क्या होगा पहली यह दूरी क्या थी अपने लिखा था निकाला था महाँ पर देखो पी भाई दी था उसके बाद थीटा एन इस इकल टू एन लेमडा बाई दी था तो ले आ कह सबस्ट एन वीग को, दिखेखेखे़कि देखे़किश, जिखे़किश,ब्रिखे़कि दिखे़किश? यह थीटा है और यह भी थीटा है अब बस एक क्वेश्चन पता दो आज लास्ट आज के पढ़ाई का कि इस सेंट्रल फिरिंज की कोणिये चौडाई क्या होगी यह लीने चौडाई था आपने निकाल दी टू लेमडा भाई डी कोणिये चौडाई क्या होगी कोणिये चौडाई और आपको याद दिराएता हूँ कोणिये चौडाई कैसे निकालते हैं सर्किल बोई ही बनाई यह अपने क्या कहता अगर यह थीटा एंगिल है यह क्या होता है यह क्या होता है आर थीटा और यह है आर इसका उप्योग करिए हमको पता है कि यहाँ पर क्या है यह डी है टी इस डिस्टेंस दी बतलब जो इससे डिस्टेंस है यह अगर इसको यह नहीं करके इसको यह नहीं करके अपर इसको स्रोथ से स्रोथ से स्रोथ से दोरी जो है उसकी परदे की दूरी है ठीक है ना क्यानी कि इससे अब बता के बताईए यह पता है ना आपको क्या होता है आर थीटा होता है तो अगर यह टू थीटा है तो यह कितना होगा अगर कैपिटल डी से बनके आ रहा है तो कितना होगा डी इन्टू थीटा डी इन्टू थीटा डी इन्टू थीटा कैपिटल डी इन्टू थीटा यह होगी इसकी कौन यह चलाई क्या होगी डी इन्टू थीटा क्यों होगी क्योंकि यह जैसे यहां पर गया है इधर ओके फिर इधर गया है ऐसे कि ऐसा बिलकुल यहां पर भी हो रहा है तो अगर हम यहां से एंगल निकालेंगे यहां पर यहां और एक यहां तो यह टू थीटा होगा यह दूरी किस्ती आ जाएगी डी क्या होता है फामुला आर थीटा आर तो डी है और थीटा है टू थीटा है किस्ता होगया दी इंटू थीटा बस वह अपने जो पहले दो चैप्टर पड़े थे ना वहर शन पर काम आएंगे बार पर आपसे काता है नेक्स छे चैप्टर जो है यहां पूरी फिजिस की जो सेकिंड बुक है पूरे में वह हमीशा आते रहेंगे काम प्रहाँ पर है अब एक बात गृट आ गई कि जो फिर्ज की विर्थ है वह इन्वर्स ली प्रपोर्चेल होती है सिलिट की विर्थ थि थीक है एक बात दूसरी बात कि जो प्रत्रति मिशन चamtग परิंड रही है उसके बाद जो भी च sencill मिशन बन रही हैं उनकी तीवता कम होती चले जा रही है ठीक है और एक तीसरा चीज हमेशा यह मन में याद रखना चाहिए इसके अंदर कि अगर हम जो वैतिक करण में पढ़ रहे थे विनाशी के लिए यह था और यह संपोशी के लिए था तो इसका उल्टा यहां पर यूज कर रहे हैं इसका होगा ठीक है और यह कि उसका उल्टा क्यों आया है यहां पर जबकि वह भी वैतिकरण है और यह भी वैतिकरण है यह विवर्तन हो रहा है विवर्तन कुछ भी नहीं होता विवर्तन वैतिकरण को ही कहते हैं जबकि एक इस सिलिट से सिंगल सिलिट से डिफरेंट